Welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, जैसा आपको पता है, आने वाले टाइम में नवंबर में या दिसंबर के फर्स्ट वीक में uksssc Vdo 854 post के लिए एग्ज़ाम होना है। तो आपको पता है ज़्यादा टाइम नहीं है, तो हमने इस एग्ज़ाम के लिए जो है Uttarakhand gk की रिवीजन क्लास शुरू की है, जिसमें आपको Uttarakhand gk के सिलेक्टेड क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे। गाइज, अगर आप इस सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब करें तो बराबर बने घंटे के निशान को जरूर क्लिक कर लें ताकि आप किसी भी वीडियो के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएँ। गाइज, इस वीडियो में आपको Uttarakhand gk के 20 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आपके 20 में से जितने भी मार्क्स आते हैं आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, चित्रकला की गढ़वाल शैली का प्रयोग किस मुगल शासक के काल में हुआ था? Very very most important question है। तो किसके समय में हुआ था? तो औरंगजेब के। ठीक है, किसके समय में हुआ था? औरंगजेब के। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किस फॉर्मूले के अंतर्गत उत्तराखंड को विशेष राज्य का दर्जा, दर्जा जो है प्रदान किया गया था? तो आपको पता है उत्तराखंड को जो है विशेष राज्य का जो दर्जा मिला था ये कब मिला था? 1 अप्रैल, ठीक है, 1 अप्रैल 2001 को। ठीक है, 1 अप्रैल 2001 को जो उत्तराखंड को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था और ये दर्जा पाने वाला उत्तराखंड 11वां राज्य था। कौन से नंबर का था? 11वें नंबर का था। तो इसको जो दर्जा दिया गया था ये दर्जा दिया गया था गॉडगिल फॉर्मूला के अंतर्गत। ठीक है, तो ए ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा और एग्जाम की दृष्टि से ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, कुमाऊं की पहली रामलीला कब और कहाँ संपन्न हुई थी? तो कुमाऊं की जो पहली रामलीला हुई थी ये हुई थी 1860 में। ठीक है, कहाँ पर हुई थी? अल्मोड़ा में। तो बी ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काली नदी में मिलने वाली प्रथम नदी कौन सी है? Very very most important question है। तो काली नदी में मिलने वाली प्रथम नदी जो है यह है कुठियांगटी नदी। कौन सी है? कुठियांगटी नदी। ये जो है काली नदी की प्रारंभिक सहायक नदी है। ठीक है, प्रारंभिक सहायक नदी है और ये जो है निकलती है, ठीक है, कहाँ से निकलती है आप याद रखेंगे, जैक्सर श्रेणी। ठीक है, जो जैक्सर श्रेणी है उसका जो पश्चिमी ढाल है, ठीक है, तो वहां से जो है कुठियांगटी नदी का जो है उद्गम होता है। अब यहाँ से आपको एक क्वेश्चन और याद रखना पड़ेगा, कुठियांगटी की अगर सहायक नदी आप पूछता है तो वो भी आपको याद होनी चाहिए। कौन कौन सी हैं? संग चुमना, ठीक है, संग चुमना इसकी सहायक नदी है। निरकुट, ठीक है, निरकुट भी इसकी सहायक नदी है और थुमका, ठीक है, तो ये कुठियांगटी की जो है सहायक नदियां हैं। और कुठियांगटी किसकी सहायक नदी है? काली नदी की। ठीक है, तो दोनों पॉइंट आपने यहाँ से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से रघुनाथ मंदिर स्थित है। तो देखिए रघुनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो रघुनाथ मंदिर स्थित है उत्तरकाशी में, ठीक है। अब देखिए जो प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर है, ठीक है, दोनों क्वेश्चन याद रखना। जो प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर है, एक तो रघुनाथ मंदिर उत्तरकाशी में हो गया, और जो प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर है वो कहाँ पर है? तो वो है टिहरी में। कहाँ पर स्थित है? टिहरी में। तो राज्य में दो रघुनाथ मंदिर हैं, एक तो है सबसे बड़ा वाला ये जो प्रसिद्ध है वो टिहरी में है, और दूसरा वाला है उत्तरकाशी में। तो ठीक है गाइज, एक रघुनाथ मंदिर हमारा उत्तरकाशी में हो गया और दूसरा रघुनाथ मंदिर जो है टिहरी में है, ठीक है। तो दोनों पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, नैनीताल में पहला मकान पिलग्रिम लॉज किसने बनवाया था? Very very most important question है। तो ये बनवाया था पी वैरन ने, ठीक है। अब आपको याद आ गया पी वैरन कौन थे, जिन्होंने 1841 में नैनीताल की खोज की थी, ठीक है। 1841 में नैनीताल की खोज किसने की थी? पी बैरन ने। और ये निवासी कहाँ के थे पी बैरन? तो आप याद रखेंगे शाहजहांपुर के। कहाँ के थे गाइस ये? शाहजहांपुर के जो थे ये निवासी थे। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखिए इनकी एक पुस्तक है, पी वैरन की जो है एक पुस्तक है, उसको आप याद रखना, वर्डरिंग इन द हिमालय, ठीक है, wandering in the Himalaya P Warren की जो है एक पुस्तक है, ठीक है। तो नैनीताल की खोज की खबर आप याद रखेंगे, जब इन्होंने नैनीताल की खोज की थी पी वैरन ने 1841 में, तो इसकी खोज की जो न्यूज़ छपी थी, ठीक है, वो 24 नवंबर 1841 को, ठीक है, कलकत्ता, आप याद रखेंगे कलकत्ता का जो इंग्लिश अखबार था उसमें जो है इसकी खबर छपी थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि नैनीताल का जो है विस्तृत विवरण, ठीक है, वो किसमें छपा था, तो आप याद रखेंगे आगरा अखबार में, ठीक है। आगरा अखबार में जो है नैनीताल का संपूर्ण विवरण जो है वो इसमें छपा था, ठीक है। तो दोनों पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, ऑकलैंड हॉल्स स्टेट किसका प्राचीन नाम था? तो ऑकलैंड हॉल्स स्टेट किसका प्राचीन नाम था? तो ये था रानीखेत का। किसका था? रानीखेत का। और रानीखेत कहाँ पर स्थित है? तो ये अल्मोड़ा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है गाइस? ये अल्मोड़ा में स्थित है। तो रानीखेत जो है झूला देवी, याद रखेंगे, झूला देवी पर्वत श्रृंखलाओं में जो है स्थित है, ठीक है, पर्वत श्रृंखलाओं में जो है स्थित है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि रानीखेत किस श्रृंखलाओं में स्थित है, तो झूला देवी पर्वत श्रृंखलाओं में जो है स्थित है। पहले इसको झूला देव, ठीक है, झूला देव नाम से भी जाना जाता था, ठीक है, झूला देव और ऑकलैंड हिल्स के नाम से भी इसको जाना जाता था। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है कि रानीखेत किस नदी के तट पर जो है स्थित है, तो गगास, ठीक है, गगास गाड़ या नदी, ठीक है, इस नदी के तट पर जो है ये स्थित है। अब देखिए रानीखेत में क्या है, कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय भी है, ठीक है।
सबसे हेड़ा खान, ठीक है, हेड़ा खान मंदिर यहाँ का प्रसिद्ध मंदिर है, हेड़ा खान मंदिर, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये भी रानीखेत में ही स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तराखंड के प्रथम वन संरक्षक के रूप में किसे जाना जाता है? Very very most important question है। तो उत्तराखंड के प्रथम वन संरक्षक के रूप में जो जाना जाता है, ये जाना जाता है मेजर पियर्सन को, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? तो प्रथम भारतीय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? तो गाइस ये थे एच एस जोशी। कौन थे? H S Joshi. अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राज्य में 114 जड़ी बूटियों को किस वन अधिनियम के अंतर्गत प्रतिबंधित किया गया? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये प्रतिबंधित किया गया था वन प्रबंधन अधिनियम 1982 के तहत जो है राज्य में 114 जड़ी बूटियों को, ठीक है, प्रतिबंधित किया गया था। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राज्य में नायक सुधार समिति की स्थापना कब हुई? तो राज्य में नायक सुधार समिति की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 1924 में। कब हुई थी गाइज? 1924 में हुई थी। और किसने की थी इसकी स्थापना? तो आप याद रखेंगे नाम एम सी स्मिथ। कौन थे? एम सी स्मिथ ने जो है किसकी स्थापना की थी? नायक सुधार समिति की। अगर आपसे पूछ लेता है कि नायक जाति के लिए कानून कब बना था, ठीक है, नायक जाति के लिए जो है एक कानून बना था, वो कब बना था? उन्नीस सौ उनतीस में बना था। ये पॉइंट आप यहाँ से जरूर याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन बोरारो पट्टी में स्थित है? तो बोरारो पट्टी में कौन स्थित है गाइस इसमें? तो ये है कौसानी। कौन है? कौसानी। कौसानी कहाँ पर स्थित है? तो कौसानी स्थित है बागेश्वर में। कहाँ पर स्थित है गाइस? बागेश्वर में। अगर क्वेश्चन पूछ लेता है कि कौसानी का पुराना नाम क्या है, ठीक है, अगर पूछ लेता है पुराना नाम क्या है, तो आप याद रखेंगे इसको किस नाम से जाना जाता है? बलना। क्या कहा जाता है इसको? बलना कहा जाता है। और कौसानी की संस्थापक कौन है? तो आप याद रखेंगे रैमजे। कौन है इसके संस्थापक? रैमजे हैं, ठीक है। अगर पट्टी तो हो गई, ठीक है, बोरारो पट्टी में स्थित है। अगर आपसे पूछता है कि कौसानी जो है किस पहाड़ी पर स्थित है, पूछ लेता है कि कौसानी जो है किस पहाड़ी पर स्थित है, तो आप याद रखेंगे पिंगनाथ पहाड़ी। कौन सी है? पिंगनाथ पहाड़ी पर जो है कौसानी स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पांडुकेश्वर उत्सव किस जिले में मनाया जाता है? देखिए आपको पांडुकेश्वर उत्सव देखने को मिलेगा या आपको देखने को मिलेगा जानती का मेला, ठीक है, जानती का मेला, जानती का मेला या पांडुकेश्वर उत्सव, दोनों में से को, कोई भी पूछ सकता है, ठीक है। तो ये कहाँ पे मनाया जाता है? चमोली में। कहाँ पर मनाया जाता है गाइस? ये चमोली में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, गोल वृक्ष पर्वत किस जिले में स्थित है? तो गोल वृक्ष पर्वत जो स्थित है ये स्थित है टिहरी में। कहाँ पर स्थित है? टिहरी में। अगला क्वेश्चन है, राज्य में माधव औषधालय कहाँ स्थित है? तो देखिए माधव औषधालय जो स्थित है गाइस, ये स्थित है हल्द्वानी में। कहाँ पर स्थित है? हल्द्वानी में स्थित है। और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी और इसके संस्थापक थे माधवानंद लोहनी, ठीक है, माधवानंद लोहनी इसके संस्थापक थे। ये एक वैद्य थे। कौन थे गाइस? ये एक वैद्य थे, ठीक है, माधवानंद लोहनी। तो माधव औषधालय की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। कहाँ पर? हल्द्वानी में। उसके संस्थापक कौन है? माधवानंद लोहनी, जो एक वैद्य थे। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किस पुराण में बद्रीनाथ को गंगा तटस्थ शब्द से संबोधित किया गया है? तो किस पुराण में गाइस बद्रीनाथ को गंगा तटस्थ शब्द से संबोधित किया गया है? तो आप याद रखेंगे बामन पुराण में, ठीक है। किसमें किया गया है? बामन पुराण में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, नैनीताल में आलू की खेती शुरू करने का श्रेय किसे जाता है? तो नैनीताल में आलू की खेती शुरू करने का जो श्रेय जाता है ये जाता है हैरी वर्जर को। किसको जाता है? हैरी वर्जर को। गाइस थोड़ा गले में दिक्कत है, ठीक है, काफ़ी टाइम से पाँच छः दिन से थोड़ी तबीयत खराब थी, इस वजह से आवाज़ में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो नैनीताल में आलू की खेती शुरू करने का जो श्रेय गया था ये हैरी वर्जर को गया था, ठीक है। तो ए ऑप्शन जो है हमारा इसमें राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उरेडा की रिपोर्ट के अनुसार राज्य के घाट विहीन जनपद कौन से हैं जिसमें घर्राट नहीं है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे ये हैं उधम सिंह नगर और हरिद्वार। कौन है? उधम सिंह नगर और हरिद्वार। अब बात करें देखिए उरेडा, ठीक है, यू आर ई डी ए, ठीक है, इसको कहते हैं Uttarakhand renewable energy development agency. अगर इसको हिंदी में बात करें तो उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास अभिकरण। तो उरेडा की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी जुलाई 2001 में। कब हुई थी? जुलाई 2001 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। पहले इसका मुख्यालय था अल्मोड़ा में। कहाँ पर था गाइस इसका मुख्यालय? पहले अल्मोड़ा में था। अब वर्तमान में जो इसका मुख्यालय है ये है पटेल नगर, ठीक है, पटेल नगर देहरादून में, ठीक है, पटेल नगर देहरादून में जो है इसका वर्तमान में मुख्यालय है। तो पूछ सकता है कि वर्तमान में उरेडा का मुख्यालय कहाँ पर है, तो आप याद रखेंगे पटेल नगर देहरादून में। पूर्व में कहाँ पर था? अल्मोड़ा में, ठीक है। इसके आप फुल फॉर्म जरूर याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तराखंड का अन्न भंडार किसे कहा जाता है? Very very most important question है। तो उत्तराखंड का जो अन्न भंडार कहा जाता है ये कहा जाता है तराई क्षेत्र को। किसको कहा जाता है? तराई क्षेत्र को कहा जाता है। चलिए आज का अंतिम क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रसिद्ध वैतरणी सरोवर किस बुग्याल में स्थित है? तो प्रसिद्ध वैतरणी सरोवर जो स्थित है गाइस ये किस बुग्याल में है? तो आप याद रखेंगे बेदनी बुग्याल में, ठीक है। और बेदनी बुग्याल कहाँ पर स्थित है? चमोली में, ठीक है। आपको बेदनी बुग्याल से क्वेश्चन और याद आ गया होगा कि राज्य का सबसे बड़ा बुग्याल है बेदनी बुग्याल, ठीक है, याद रखेंगे राज्य का सबसे बड़ा बुग्याल है। इसको वेदों का प्रणयन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? वेदों का प्रणयन, ठीक है, इसको वेदों का प्रणयन स्थल भी माना जाता है, ठीक है। तो गाइज ये थे आज के Uttarakhand Gk के मोस्ट इंपोर्टेंट 20 क्वेश्चन जो आपके आने वाले वीडियो बीपीडीओ समाज कल्याण अधिकारी के एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। गाइज अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.